जी आईटी की स्मार्ट क्लास में आप लोग का स्वागत है मैं हूँ पुशकर आज की क्लास में हम लोग सीखेंगे बिलवाईज इंट्री जब बैलेंस सीट की इंट्री कर लेते हैं उसके बाद हमें बिलवाईज इंट्री करने की जरूरत होती है क्योंकि जो हमारे supplier है और जो हमारे customer है उनके जो balances है उनको bill wise break up करना होता है इसके लिए हमें bill wise entry करने होती है तो यहाँ पर एक format हमने बना रखा है कि जो भी हमारे supplier है जैसे कल की balance sheet में हमने देखा था कि Ram Limited के नाम से एक हमारा supplier है जिसका total balance 70,000 रुपए है तो अब उसको हमने तीन पार्ट में divide कर लिया है इसका मतलब यह हुआ कि Ram Limited से हमने bill number 450 से 25,000 रुपए का goods purchase कर लिया bill number 451 से 30,000 रुपए का goods purchase कर लिया और bill number 452 से 15,000 रुपए का goods purchase किया है और इनकी सब की total value जो है 70,000 रुपए आ गई है इसका total balance 30,000 रुपए है इसका मतलब यह हुआ कि Lakshman Limited से हमने bill number 41 से 17,250 रुपए का goods purchase कर लिया bill number 42 से हमने 12,750 का purchase कर लिया इसका भरत Limited है भरत का bill number 124 से हमने 8,000 रुपए goods purchase कर लिया और बाकी amount हमारा 12,000 रुपए goods हमने अलग से purchase कर लिया इसका bill wise detail उपलब्ध नहीं था इसलिए हमने यहां पर on account लिग रखका है सेम ऐसे अपने customer भी है अर्जुन लिम्टेड, युदिश्टी लिम्टेड और भीम लिम्टेड आज की class में हमको इनकी bill wise entry करनी है सबसे पहले tally software को open करते है यहां पर alt w button से हम educational mode में जाते है select company में जाते है और यहां पर हमें अपना location set करना होता है d colon slash tally enter कर देते हैं यहां अपना best time select कर लेते हैं यह हमारे company है ठेक, कल जो वर किया थो उसे एक बड़ चेक कर लेते हैं जैसे keyboard से B button प्रेस करेंगे balance sheet open हो जाएगा इसे expand करके detail में देखने के लिए alt plus 7 button प्रेस करेंगे तो यह हमारा detail में so करेगा तो अभी आज यह balance sheet मेरी देख रही है अब हमें करना क्या है इसके button से वापस आना है bill wise entry करने के लिए accounts info में आना है और laser में जाना है और alter mode में open करना है तो सबसे पहला हमें alter mode में open करना है RAM limited का RAM select कर लिया यहाँ पर सबसे ध्यान वाली देने वारे चीज यह है कि यह जो आपसन पूछ रहा है maintain balance bill by bill इसे yes करना जरूरी होता है maintain balance bill by bill इसे yes करना जरूरी होता है इसके लावाँ जब laser को आप alter mode weapon कर रहे हैं तो यहाँ उस party का address भी डाल सकते हैं जैसे RAM limited तब इसका address कहाँ का है ठीक तो एक मैं dummy के रूप में address मैं यहाँ पर डाल दिया उपर रहोना कुसी नगर तो जहाँ का भी address होगा वहाँ का address भर देंगे तो उससे आपको पार्टियों को पहचानने में सुद्धा मिलेगी क्योंकि यह संभव है कि यह कही नाम से एक सधिक businessman हो अब यह screen जो है यही हमारे bill wise entry है देखिए उपर लिखा है bill wise breakup आफ राम लिम्टेड अब यहाँ पर आपको bill का date भनना है bill का number भनना है credit date भनने है और amount भनना है तो सबसे पहला हमारा है first हम देखेंगे तो यह bill का date है 1-4 तो चुकि है जो kisland mode है इसलिए यहाँ पर हमें सिर्फ 1-4 लिखना होगा year अपने आप उठा लेगा ठीक bill का नाम है RAM 001450 RAM 001450 और इसका amount है अपना 25,000 रुपए यहाँ हमने भर दिया 25,000 रुपए सेम ऐसे educational mode है इसलिए एक एही date में हमें सारे इंट्री करनी पड़ेगी जब आप real software में काम करेंगी तो आपको अलग-अलग date में इंट्री करनी होती है next bill का amount है 30,000 रुपए तो मैंने यहाँ पर भर दिया 30,000 रुपए फिर तीसरा है वापस आते हैं पर कुछ गलती हो गई थी इसको सही करने के लिए RAM-001-452 और यह amount हो जाएगा 15,000 तो इस तरह हमने क्या किया RAM Limited का जो 70,000 रुपए का बैलेंस था उसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया 450, 451 और 452 और उन सब के आगे उस bill का amount भ़टना शुरू कर दिया यही process ही हमारी bill-wise entry कहलाता है तो राम का हो गया उसके बाद हमें लक्षमन को select कर लेना है इंटर कर लेना है इस तरीके से लक्षमन को हमने select कर लिया यहाँ पर अब लक्षमन का पहला bill जो है ELAX 002041 14 ELAX slash 002041 और यह है 17,250 रुपए का दूसरा bill जो है वो भी एक अप्रेल की डेट में है ELAX slash 002 slash 042 और यह 12,750 का तीसरा bill हमारा भरत limited इसको भी same इसी तरह के select करेंगे एक चार इसका अमाउंट है 8,000 रुपए तीसरा bill है 14 BHRT slash sorry यह जो भरत limited का दूसरा bill है यह on account होगा यहाँ पर देखिए तो यह bill number उपलब्द नहीं था यानि मैंने भरत से 12,000 रुपए का goods तो purchase किया यह तो confirm है लेकिन किस bill number से purchase किया यह confirm नहीं था इसलिए यहाँ पर हम on account सब्द लिखेंगे तो यहाँ पर हम भरतेंगे on account और यह amount हो जाएगा 12,000 रुपए तो ऐसे इन्वाइसे जिनके बिवरोड उपलब्द नहीं है उनको on account ट्रिक कर इंट्री करते हैं फिर यह अर्जुन लिम्टेड का है हमने अर्जुन लिम्टेड का खाता open कर लिया नीचे इंटर इंटर करते हुए आपको आगे बढ़ना है यहाँ bill wise break up करना है तो सबसे पहला है ARJ 001 129 ARJ 001 129 और इसका amount है 30,000 रुपए नेक्स्ट है एक चार की डेट यहाँ पर भी भर दिया और यह on account है 20,000 रुपए 20,000 रुपए अर्जुन के बाद फिर भीम का सेलेक कर लेंगे ठीक भीम का पहले डेट कर दिया हमने और यहाँ पर भीम का जो है खाता से लेकरेंगे भीम का है हमारा नीचे BHM 003 009 BHM 003 009 और यह amount है हमारा 10,000 रुपए का तीसरा है इसमें भी एक अपरेल की डेट ही पड़ेगी यह हो जाएगा on account और यह amount हो जाएगा 30 रुपए अब सबसे लास्ट में यह digital limited का account बचा हुआ है इसको भी हमने सही कर ले रहे है यूद यूद श्लैस 002421 इमांट हो जाएगा 15,000 रुपए यूद 002422 002422 और यह हो जाएगा 25,000 रुपए इस तरीके से एक एक करके हम सबकी bill wise entry करेंगे तो यह bill wise entry करने के बाद एक बार अगेन हम चेक करेंगे कि यह bill wise entry करने के बाद लेजर पर क्या effect पढ़ रहा है इस effect को देखने के लिए हम keyboard से B button प्रेस करेंगे तो हमारी balance sheet दिखेगे और alt iPhone से expand करेंगे तो यह दिखेगा तो आज की class के जो entry हुई है उससे हमारे balance sheet पर कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए जो entry किया है उससे देखने के लिए हम यहाँ पर sundry creator में आ जाएंगे creator में आने के बाद अभी हमें अगर हमें record देख रहा है तो यहाँ पर दिखेए alt B से bill wise दे रखा है जैसे alt B प्रेस करेंगे bill wise bureau यह देखाने लगेगा कि 450 नंबर बिल से यह amount है 452 से यह amount है और 452 से यह amount है ठीक है किसी का भी bill wise bureau देखना हो वापस आईए माले जै कि हमें customer का किसी देखना है तो डेटर्स में आ जाएंगे इदुष्टिर का देखना है तो इदुष्टिर के आ जाएंगे और आने के बाद फिर इंटर करेंगे और फिर यहां alt B बटन प्रेस करेंगे तो यह bill wise record दिखाने लगेगा अच्छा इसको चेक करने का एक और तरीका मैं आपको बता दे रहा हूं यह तो हो गया एक जहां से चेक करना दूसरा है सार्कुट की याद रखिए डी, डी फार डिस्प्ले